Celiac disease की जो एक autoimmune condition है उसमें जब आप कोई भी किसम का gluten अपने body में डालते हैं तो एक inflammatory या एक immune system का response आता है जिसकी वज़े से अलग-अलग symptoms आ सकते हैं gluten के अंदर gliadin नाम का जो component होता है उसकी वज़े से ये reaction आता है तो कुछ चीजों को avoid कीज़े और कुछ चीजों को आप डायेट में एड कर सकते हैं ये सारी चीज़े डॉक्टर की सला के साथ ही कीजेगा क्या avoid करना है गेहूं, जौ, soy sauce, dextrin, maltodextrin और bread को avoid करना है साथ में add कर दीजे fruits, vegetables, अलग-अलग किसम की डाले, rice, nuts और seeds अगर इन चीजों का खयाल रखा तो celiac disease के जो symptom है वो temporary remission में जा सकते हैं